मेरे को इस बार रिस्क लेने का ही नहीं है। Bilkul Ricks nahi lene ka है।
आप भी अपने इन्वेस्टमेंट्स को लेकर यही सोचते हैं? अगर आप ऐसा सोचते हैं तो सबसे पहले आपके दिमाग में क्या आता है? FDs. आज मैं आपको बताऊंगी कि आप अपने FDs पे हाई रेट ऑफ इंटरेस्ट कैसे अर्न कर सकते हैं। I am Priya Bindal, a financial coach and chartered accountant by profession. हम हमारा बैंक में जब भी FD करते हैं तो उस पर हमको कितना रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलता है? Five percent, that's it. But वहीं अगर हम स्मॉल बैंक लाइक उत्कर्ष या फिनकेयर में अपना पैसा डिपॉजिट करते हैं एज एन FD, तो हमें कितना रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलता है? Seven point two five, which means two point three five percent extra. अब आप ये सोच रहे होंगे कि स्मॉल बैंक में पैसा करके हमको क्या अपना पैसा डुबाना है? बैंक तो कभी भी डूब सकती है, बट नहीं, बैंक्स चाहे वो स्मॉल हो चाहे वो बिग हो, अपना पैसा सिक्योर करती है DICGC के साथ। Dicgc एक इंश्योरेंस कंपनी की तरह एक्ट करती है बैंक के लिए, जैसे हमारे लिए दूसरी इंश्योरेंस कंपनी एक्ट करती है। वो कवर देती है FDs पे फाइव लाख का। दैट मीन्स अगर आपने फाइव लाख के कॉन्स्टिट्यूएंट्स में या इवन लेसर अमाउंट का FD करा है तो आपका पैसा सिक्योर्ड है। बट अगर आपने पाँच से ज़्यादा लाइक सेवन लैक्स या टेन लैक्स का पैसा आपने FD में डाला है पर बैंक डूब जाती है तो आपको सिर्फ पाँच लाख रुपए ही मिलेंगे। तो FD करने के दो तरीके हो गए, पाँच लाख से कम के अमाउंट का कीजिए ताकि आपका पैसा हमेशा सिक्योर्ड रहे, और दूसरा छोटे बैंक में करिए ताकि आपको ज़्यादा इंटरेस्ट रेट मिले। I hope the video was useful. Thank you. Stay happy, stay blessed.